आज हम विष्णु खरे जी का जीवन परिचय जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले जानते हैं इनका जन्म कहाँ और कब हुआ था। तो इनका जन्म 9 फरवरी 1940 में छिंदवाड़ा जिले, जो कि मध्य प्रदेश के अंतर्गत आता है, उसके एक छोटे से गांव में हुआ था। और इनका परिवार मध्यम वर्गीय परिवार था, तो स्वाभाविक बात है इनका बचपन समस्याओं के साथ बीता होगा। तो इनका समझ बचपन किसके साथ बीता? समस्याओं के बीच में ही बीता, मुसीबतों के साथ इनका बचपन बीता। इनकी प्रारंभिक शिक्षा छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश में ही इनकी प्रारंभ हुई या शुरू हुई और मृत्यु 19 सितंबर 2018 में इनकी हो गई। देखिए, मैंने कुछ महत्वपूर्ण ही जीवन परिचय के तथ्य लिए हैं जो कि आपसे एक अंक या वस्तुनिष्ठ प्रश्नों में आपसे पूछे जाते हैं, बाकी चीज़ों को मैंने छोड़ दिया है। तो स्वाभाविक बात है कि यहाँ छोटा और सटीक मैंने लिखने का प्रयास किया है। बढ़ते हैं इनकी रचनाओं की तरफ। तो रचनाएं देखते हैं इनकी। खुद अपनी आँख से, पहली रचना आप लिख सकते हैं, खुद अपनी आँख से, पिछला बाकी और सबकी आवाज़ के पर्दे आदि। ये तो इस तरह से आप लिख सकते हैं, ये आदि आप रहने दीजिएगा। खुद अपनी आँख से, पिछला बाकी, सबकी आवाज़ के पर्दे में। वैसे आपसे दो रचनाएं पूछता है और आपसे भाषा शैली पूछता है और साहित्य में स्थान आपसे परीक्षा में पूछा जाता है। तो दो आप रचनाएं यहाँ से लिख सकते हैं। इसके बाद बढ़ते हैं भाषा की तरफ। तो इनकी जो भाषा है वहाँ साधारण बोलचाल की खड़ी बोली है। इन्होंने जो अपनी भाषा का सजीव, गतिशील और व्यवहारिक बनाने के लिए इन्होंने क्या किया, अपनी भाषा को सजीव, गतिशील और व्यवहारिक बनाने के लिए अन्य भाषाओं का भी प्रयोग किया। जैसे इन्होंने उर्दू के शब्द का प्रयोग कर लिया, अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग कर लिया, मुहावरों और कहावतों का प्रयोग अपनी भाषा में करके इन्होंने क्या कर दिया, उसे सजीव अंकन कर दिया, यानी कि इनकी भाषा को इन्होंने आकर्षित, अट्रैक्टिव बना दिया। अब बढ़ते हैं शैली की तरफ इनकी। तो विष्णु खरे जी की जो शैली है वहाँ सरल एवं सुबोध है। इनकी शैली में कोई बनावटीपन नहीं है। कैसी है इनकी शैली? कोई बनावटीपन वाली शैली नहीं है, सरल और सुबोध इनकी शैली है, क्योंकि ये संपादक होने के साथ साथ अध्यापक भी रहे। इनकी शैली में निम्नलिखित रूप है, जो इनकी शैली का इन्होंने प्रयोग किया अपने काव्य में, आ, उसका निम्नलिखित रूप है, जैसे वर्णात्मक शैली, भावात्मक शैली, हास्य व्यंग्यात्मक शैली और आलोचनात्मक शैली का रूप इनकी शैली में दिखाई देता है। साहित्य में स्थान की तरफ बढ़ते हैं।
देखिए, विष्णु खरे जी जो थे एक गंभीर विचारक, आलोचक एवं निबंध लेखक होने के साथ साथ कवि भी रहे। यानी कि ये गंभीर विचारक थे, आलोचक भी थे, निबंध लेखक भी थे, साथ ही साथ इन्हें कवि की गिनना गणना में भी रखा गया है क्योंकि ये कवि भी रहे हैं। इनका साहित्य में एक महत्वपूर्ण स्थान है। इनकी साहित्य सेवा के लिए हिंदी साहित्य इन्हें सदा ही ऋणी रहेगा। देखिए, चाहे आपसे कवि परिचय का साहित्य में स्थान पूछे या लेखक परिचय का साहित्य में स्थान पूछे, आपको मैं एक ट्रिक बताता हूँ, उसको फॉलो करके आप हमेशा कोई सा भी आपसे साहित्य में स्थान पूछे उसको कर सकते हैं। देखिए, जैसे आपसे पूछा तुलसीदास जी का साहित्य में स्थान, चाहे किसी का भी पूछे, तो आप साहित्य में स्थान लिखेगा कि इनका महत्वपूर्ण स्थान है। महत्वपूर्ण की जगह पर आप उच्च कोटि भी लिख सकते हैं और उत्कृष्ट लिख सकते हैं, सर्वोच्च लिख सकते हैं, एक विशिष्ट स्थान लिख सकते हैं। इस तरह से आप साहित्य में स्थान को बता सकते हैं। और इन्होंने जो अपनी सेवा हमें साहित्य के रूप में दी है हिंदी साहित्य में, इसके लिए ये सदा ही हम इनके ऋणी रहेंगे। या आप कोई भी साहित्य में स्थान आए तो लिख दीजिएगा। किस तरह से लिखेगा कि इनका साहित्य में स्थान उत्कृष्ट है, उच्च है, विशिष्ट है, कोई सा भी एक शब्द लिख दीजिएगा, उत्तम है। तथा इन्होंने जो साहित्य के द्वारा हमें सेवा प्रदान की है, इसके लिए हम सदा ही इनके ऋणी रहेंगे। अब आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर इसके बाद में रचना का और भाषा, इसके बाद इनकी शैली का, और अंतिम स्क्रीनशॉट है आपका साहित्य में स्थान। मिलते हैं किसी और नए प्रश्न के साथ, नए किसी इम्पोर्टेंट लेखक या कवि परिचय के साथ।